यह यह setup है इंडियन रेलोए में यूज़ करने के लिए गैंग वाक्षाइट रिमोट कंट्रोल हुटर इस setup में बिसिकली दो पार्ट होता है एक रिमोट यूनिट होता है जो कि यह चोटा मॉक्स है और एक हूटिंग यूनिट होता है जिसमें हूटर लगे हुए हैं यह दो आपस में काम करते हैं और इनकी जो रेंज है 1.2 किलमीटर है रिमोट से हम लोग जब अन करेंगे तो हूटिंग यूनिट रेस्पॉंड करता है उसकी साइरन बजा के और उसकी फिडबैक फिर रिमोट यूनिट पे भी आता है और इसको रिशेट हम लोग इसी हूटिंग इससे ही कर सकते हैं जो इसको तो रिशेट करेगा ही करेगा हूटिंग यूनिट को एस रिमोट यूनिट में जो सिगनल जाता है उसको भी रिशेट करेगा रिमोट ये दोनों यूनिट रिमोट एस रिमोट यूनिट यूनिट दोनों ही इन बिल्ट बैटरी है दोनों में दोनों ही रिचार्जबल है, इस राइट साइड में, दोनों बॉक्स की राइट साइड में, ये रिमोट की राइट साइड में ये है चार्जिंग पॉइंट, पूटिंग यूनिट की राइट साइड में ये चार्जिंग पॉइंट, ये कंप्यूटर के विल जो है, इससे च वे भी चार्जिंग इंडिकेटर आएगा जब हम लोग चार्ज करेंगे यह बैटरी नॉर्मली चार्ज से पाच घंटे में काम करने लाएक चार्ज हो जाता है लेकिन हमारा रेकॉमेंटेशन है एक लिस्कों चार्जिंग करें ताकि यह प्रॉपर चार्ज रिटेंड कर पा यह remote unit के लिए यह antenna है जो इहां collect हो जाता है और putting unit के लिए antenna यहां है जो इस point में correct हो जाता है दोनोगी portable है यह handle लगा हुआ है carry कर सकते है putting unit normally जो workshide में काम करतें उनके पास रहता है और remote unit या तो cavin में रहता है या जो control करेंगे उनके पास रहता है अभी manual switch से मैं operate करा के दिखा देता हूँ, यह automatically काम करा सकते हैं, अपने relay room से कोई contact लेके, यह switch on button है, मैं इसको भी switch on कर रहा हूँ, और booting unit को भी switch on कर रहा हूँ, switch on करते ही power on LED on होगा, यह एक alarm बज़ रहा है, इसकी बाद मैं बाद मैं बताता हूँ, इसकी function क्या है, इसको switch on करेंगे, एक दोनों को, यह दोनों unit आपस में interact करेगा, यह communication on दिखा रहा है, यह beep sound भी देगा, और LED on होगा, यह continuously करेगा, जब तक यह range के अंदर है, range के बाहर चला जाएगा, तो यह fashion change हो जाएगी, या तो बज़ेगा नहीं, यह continuous बज़ता रहेगा, ऐसी पता चलता ह range के अंदर है या नहीं है, और switch on करती है, और एक बटन on होता है, और एक radio frequency on हो रहा है या नहीं, यह radio frequency signal रिमोट को भेजता है, hooting unit, और remote unit radio frequency signal अपना hooting unit को भेजता है, ऐसी यह दोनों की hand second होती है, यह exclusive है, दोनों की serial number लगा हुआ है, दोनों ही 9 number का है, अज़र दूसरी number कोई remote unit यहां रहे, वो इस होटी unit से interact नहीं कर पाएगा, या कोई दूसरी number का होटी unit यहां रहे, वो इस remote के साथ interact नहीं कर पाएगा, इसलिए हर एक होटी unit के साथ remote unit exclusive है, अभी हम लोग क्या करेंगे, अभी हम लोग remote unit से switch प्रेस करेंगे, होटा रॉन की, और यह जो unit है, इसमें sound होगा, hooter unit पे ये जो button है ये basically उसमें दो siren राइट साइड में लगा हुआ है, दिखाओ, एक इस साइड में लगा हुआ है, दोनो साइड में लगा हुआ है, और एक लेफ्ट में लगा हुआ है, ये दोनो साइरें भूटिंग करता है, अब ये selection button है, आप एक साइरे साइरें बजाना चाते है, दोनो साइरें बजाना चाते है, नीचे एक साइरें बजेगा, ओपर की तरफ करें दो साइरें बजेगा, अजब दो साइरें के लिए प्रेश कर दिया हूँ, और अभी उटार बटन, उटार राण बटन में प्रेश कर रहा हुआ हूँ रिमोट प्रेट करें पर रिशेट हो गया यह हुटर रूस यहां भी रिशेट हो गया रिमोट इपने मत्रा फीदबेक आ गया कि वह लोग एक्सेस कर लिया है यह जो कमंड भेजा था उसको लोग रेजिस्टर कर लिया है इसलिए रिशेट कर दिये हैं अब हम लोग आ रहे हैं यह एक स्लीप टाइमर अलार्म है जो गैंगमेन वाट में जो लाइन में काम कर रहे हैं वो अगर कभी थोड़ा सा डिजीनेस फिल करें या सो जाए या अलाट ना हो तो यह अलाट करने के लिए यह टाइमर है यह दस से चौदा से एक सी चौदा मिनि यह जो कैरी करेगा वार्कमेन लाइन में जो कैरी करेगा इसको अगर कभी देखना है वही मेरा हूटर काम कर रहा है या नहीं तो उसके लिए टेस बटन भी यह दिया हुआ है यह बटन बजा दबाएंगे तो भी यह बजेगा हूटर इससे यह फंक्शनलिटी पता चलेग कर रहा है अभी मैं बजा रहा हूं देखिए हुटर बजेगा इस तरीक से यह काम करता है थैंक यू